हेलो स्टूडेंट, मैं शंकर कुमार, स्वागत आप सभी का जादूगर मैथ टू में। jharkhand board के बच्चों, आप लोगों का एग्जाम है सुबह से, यानी कि आपको जो है इस क्वेश्चन को कंप्लीट करके जाना है। ये जो है टीचर आपके जो jharkhand board के टीचर हैं वो स्कूल का जो क्वेश्चन पेपर जो तैयार करते हैं, तो वो यानी कि उसके द्वारा ये क्वेश्चन को बतलाया गया है कि कौन सा क्वेश्चन आपको पूछा जाएगा। तो कंप्लीट कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा। और ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर का आंसर लेना चाहते हैं तो हमें जल्दी से यानी टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए और टेलीग्राम में आपको आंसर शीट मिल जाएगा ओरिजिनल, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को यानी कि पूछा ही जाएगा जो अभी आपको हम बता रहे हैं, तो इसलिए कंप्लीट ही देखिएगा इस वीडियो को। चलिए, गुणनफल एक प्राप्त करने के लिए सत्ताईस सात बटे तेईस को किससे गुना करना है? गुणनफल एक प्राप्त करने के लिए तो यानी कि गुणनफल एक लाने के लिए तो सत्ताईस बटे सात से हमको जो है गुना करना पड़ेगा, है ना। चलिए इसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट में देख लेते हैं सभी का आंसर शीट। आपको अगर समझ में नहीं आएगा सभी का आंसर शीट जो है टेलीग्राम में मिल जाएगा। ये इसके बाद निम्न में से किस संख्या के वर्ग का इकाई अंक एक होगा? किस संख्या का जो है वर्ग का इकाई अंक एक होगा? यहाँ पे दस है, बी में ग्यारह है, सी में चौदह है और डी में तेरह है, ठीक है। इसके बाद यहाँ आप देखिए पद यहाँ पे दिया गया है रूट में एक्स में और रूट में कुछ भी नहीं, किसका संकेत है? वर्ग करने का, वर्गमूल करने का, घन करने का, घनमूल करने का, ये किसका संकेत है, है ना। तो इसके बाद है रामानुज कौन है? आंसर लास्ट में आपको बताया जाएगा सभी का, वीडियो को पहले अंत तक देख लीजिए। तो रामानुज कौन है? तो वैज्ञानिक है, जीव विज्ञानी है और रासायनिक विज्ञानी है और गणितज्ञ है। क्या है रामानुज कौन है? इसके बाद यहाँ पर एक सौ आठ को किस सबसे किस सबसे छोटी संख्या से गुना करें कि वह पूर्ण घन संख्या हो जाए? किससे गुना किया जाए एक सौ आठ पूर्ण घन हो जाएगा, है ना। तो किससे गुना किया जाएगा पूर्ण घन हो जाएगा? तो यहाँ पे दो है, तीन है, एक है, चार है। तो यहाँ पे इसके बाद छः नंबर सवाल में दिया है कि माइनस सात पे पावर माइनस पाँच में माइनस पाँच क्या कहलाता है? घातांक कहलाता है या घन कहलाता है, वर्ग कहलाता है, माइनस का, या डी में दिया पाँच। तो जल्दी से यहाँ पे आपको जो है शेयर कर देना और वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए। इसके बाद यहाँ पर देखिए संख्या ए बी सी के लिए कौन सही है, संख्या ए बी सी के लिए कौन सही है? तो जल्दी से आप इसका आंसर दे सकते हैं, ए बी सी सही होगा। इसके बाद यहाँ पे आठ में देख लेते हैं, सभी का आंसर मिलेगा आपको, घबराइए मत और पहले वीडियो को अंत तक देख लीजिए। और इसके बाद जो है आपको जो है अपने से दिमाग में रिमार्क करते जाना है। और ओरिजिनल आंसर शीट लेना चाहते हैं तो हमें टेलीग्राम अभी आप ज्वाइन जल्दी से कर लीजिए, ठीक है। सुबह में आपको एग्जाम से पहले मिल जाएगा। Three x y plus two x plus three और four x minus three x y plus four का योग होगा। इसका योग करने करने के लिए बोल रहा है ना, योग करने के लिए बोल रहा है तो योग कर लेना है, ठीक है। संख्या जाति वाला को जाति से करना, थ्री एक्स का थ्री एक्स से करना है, टू एक्स का यहाँ पे फोर एक्स में करना है और तीन और चार का इसमें करना है, योग करना है यानी जोड़ना है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे देखिए नौ नंबर में भी यही कहा है, अंतर, अंतर का मतलब होता है घटा, इसको आपको क्या करना है, इनमें से इसको घटा देना, कितना अंतर है, अंतर निकल जाएगा, ठीक है। इसके बाद देखिए पंद्रह नंबर दस नंबर में पंद्रह एक्स स्क्वायर वाई का अभाज्य गुणनखंड, इसका अभाज्य गुणनखंड बोल रहा है निकालने ना। चलिए इसके बाद यहाँ पे दिया गया है ग्यारह का बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होने वाला है। एक संख्या को पाँच से गुना कर तीन घटाने पर सत्रह प्राप्त होता है, तो इसे एक समीकरण द्वारा दर्शाएं अगर वह संख्या y हो तो आपको समीकरण द्वारा देखिए माइनस का यहाँ पे फाइव थ्री माइनस एक्स बराबर सत्रह, माइनस का पाँच माइनस का एक्स माइनस का थ्री बराबर सत्रह, तो ये आपका दिया गया है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे दिया गया बारह में कह रहा है कि एक टीवी का अंकित मूल्य पैंतालीस सौ रुपया है, अगर बट्टा तीस प्रतिशत हो तो टीवी का विक्रय मूल्य क्या होगा। देखिए आपको अगर हम आंसर इसका करके बताएंगे तो समय तो काफ़ी लग जाएगा, एक से डेढ़ घंटा का वीडियो बनाए बन जाएगा सॉल्व करने में, आपके पास समय तो है नहीं। अगर आपको झट से बताते जाएंगे तो आप आंसर अपना से भी तैयार कर लीजिएगा और लास्ट में आपको आंसर बता देंगे, ठीक है, कहाँ से मिलेगा, है ना। तो आप जो है टेंशन नहीं लीजिएगा। इसके बाद दिया गया तेरह में three x plus three y three plus two x और four plus four x minus three x y का योग कितना होगा। इन दोनों का योग कर लेना, आपको जाति वाला को जाति में मिला देना है, है ना, अंक वाला को अंक को यहाँ पे करके देख लेना। थ्री टी और माइनस का फोर बराबर ग्यारह का हल करना है, तो हल करके आपको देख लेना थ्री टी बराबर आपको यहाँ पे करके ग्यारह माइनस का है तो प्लस का चार हो जाएगा, तो हो जाएगा टी बराबर हो जाएगा ग्यारह पंद्रह बटे तीन पचे पंद्रह, इसका आंसर भी हो जाएगा पाँच, ठीक है। सॉल्व करने में बहुत समय लगेगा, इसी वजह से जो है आपको सिर्फ क्वेश्चन को कंप्लीट करते जाना। बारह सौ रुपया का ये छः दशमलव छः पूर्णांक एक बटे दो प्रतिशत ब्याज की दर से एक वर्ष का साधारण ब्याज कितना होगा। तो यहाँ पे बहत्तर रुपया है, चौहत्तर रुपया है, छिहत्तर रुपया है, अठहत्तर रुपया है। इसके बाद देखिए यहाँ पे यदि सोलह पेंसिल का मूल्य चौंसठ रुपया है तो एक सौ चौवालीस रुपया में कितने पेंसिल खरीदे जाएंगे। तो यहाँ पे चौबीस है, छत्तीस है और बत्तीस है, अड़तीस है, ठीक है। चतुर्भुज के अंतःकोणों का योगफल कितना होता है, तो ये आपको सभी को पता ही होगा। इसके बाद यहाँ पे चलते हैं, देखिए क्वेश्चन आप सिर्फ पहले देख लीजिए, इसका आंसर शीट आपको जो है बहुत जल्द मिलने वाला है, आंसर आपको मिल जाएगा, टेंशन मत लीजिए। चलिए चलिए यहाँ पे नौ एक्स दिया गया है और प्लस का वाई नौ नौ व का गुणनखंड होगा, तो इसका गुणनखंड क्या हो जाएगा। चलिए इसका आंसर लेना चाहते थे, यहाँ पे सभी का आंसर यहाँ पे दिया गया है, तो जल्दी से आप आंसर भी ले लीजिए ताकि टाइम नहीं है आपके लिए, आंसर भी तैयार हो चुका है। ठीक है, एक का सी में मारिए जल्दी से, पहले आंसर शीट लिखिए, दो का बी में और तीन का बी में और चार का डी में, पाँच का सी में, छः का ए में, सात का सी में, आठ का ए में, नौ का ए में। जल्दी से मारते जाइए। चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, ठीक है, और टेलीग्राम जल्द से ज्वाइन कर लीजिए आंसर शीट लेने के लिए ओरिजिनल वाला, क्योंकि आधा घंटा पहले आपको दे दिया जाएगा। ग्यारह का सी लिखिए, बारह का ए लिखिए, इसके बाद तेरह का सी, चौदह का बी, पंद्रह का डी, सोलह का बी, सत्रह का ए, अठारह का लिखिए बी, उन्नीस का डी, बीस का बी। तो इतना आपको कंप्लीट करके जाना एग्जाम, ताकि जो है आपको कोई दिक्कत नहीं होगा। ठीक है, तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दीजिए झारखंड के जितने भी बच्चे हैं।